दोस्तों नमस्कार, मैं आपका दोस्त लोकेश कुमार शर्मा और आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel Bhardwaj chemistry, जिसमें आज हम इफको द्वारा विकसित नैनो यूरिया तरल के बारे में बात करेंगे। दोस्तों, अभी तक आपने खेती में क्रिस्टल यूरिया, जिसे दानेदार यूरिया कहा जाता है, को ही इस्तेमाल करते हुए देखा होगा, जो कि दानों के रूप में होता है और इसे बाजार से घर और घर से खेतों तक लेकर जाने में बड़ा प्रॉब्लम क्रिएट होता है, क्योंकि इसमें अप्रॉक्स 40 केजी यूरिया होता है और इसको खेतों में भी यूज करने में समय लगता है, क्योंकि इसे पूरे खेत में समान रूप से मैन पावर के द्वारा फेंका जाता है। दोस्तों, साथ ही यह ज़मीन के लिए, पर्यावरण के लिए, जलवायु के लिए, पक्षियों के लिए, मनुष्यों के लिए और जानवरों के लिए बेहद खतरनाक साबित हो रहा है, क्योंकि इससे ग्लोबल वार्मिंग का खतरा लगातार बढ़ रहा है। ऐसा इसलिए है क्योंकि इसमें से नाइट्रस ऑक्साइड का उत्सर्जन होता है, साथ में मृदा की अम्लीयता भी लगातार बढ़ रही है, जिससे उत्पादन में भी लगातार गिरावट आ रही है। लेकिन दोस्तों, इफको ने, मतलब Indian farmers fertiliser cooperative limited ने नैनो यूरिया तरल विकसित कर लिया है। दोस्तों, इससे दुनिया में एक और कृषि क्रांति लाने की क्षमता है। और दोस्तों, आपको इसकी जानकारी होगी कि इसकी पहली खेप किसानों के उपयोग हेतु उत्तर प्रदेश भेजी जा चुकी है। दोस्तों, आपको जानकर ये आश्चर्य होगा कि यह दुनिया का अनोखा नैनो यूरिया तरल है, जिसको विश्व में प्रथम बार गुजरात के कलोल स्थित नैनो Biotechnology रिसर्च सेंटर में इफको की पेटेंटेड तकनीक से विकसित किया गया है। दोस्तों, ये उत्पाद 31 मई 2021 को दुनिया के सामने इफको द्वारा पेश किया गया था। दोस्तों, इफको नैनो तरल यूरिया 21वीं सदी का मुख्य उत्पाद है, जो परंपरागत इस्तेमाल हो रहे क्रिस्टल यूरिया का स्थान लेगा। दोस्तों, वर्तमान स्वरूप को देखते हुए पर्यावरण, मृदा, वायु व जल को स्वच्छ व सुरक्षित रखते हुए गुजरात में कलोल व उत्तर प्रदेश में आंवला व फूलपुर में बनी इफको की इकाइयों में उत्पादन शुरू हो चुका है। दोस्तों, प्रथम चरण में 14 करोड़ के आसपास बोतलों का उत्पादन होगा, जो 2023 तक 18 करोड़ बोतलों का अतिरिक्त उत्पादन होगा, जो धीरे-धीरे पूरी तरीके से यूरिया की जगह ले लेगा। दोस्तों, आप सोच रहे होंगे कि नैनो यूरिया क्या पहले जैसे यूरिया की तरह ही होगा, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। यह पूरी तरह पर्यावरण और जलवायु परिवर्तन को सुरक्षित रखता है, क्योंकि इसकी एक खास बात है कि इससे कोई अवशिष्ट नहीं बनता है या अवशिष्ट का प्रभाव नहीं होता है। दोस्तों, भारत में लगभग प्रतिवर्ष 37 मिलियन मीट्रिक टन, मतलब 37 मिलियन मीट्रिक टन यूरिया का खपत होता है और इसका करीब 30 से 50% नाइट्रोजन का उपयोग पौधे करते हैं।
इससे पर्यावरण, जलवायु व मुख्य रूप से नाइट्रस ऑक्साइड के कारण ग्रीन हाउस इफेक्ट में वृद्धि हो रही है। ग्रीन हाउस प्रभाव का मतलब है एटमॉस्फेरिक जो टेम्परेचर बढ़ रहा है CO2 के रीजन से, उसको कहते हैं ग्रीन हाउस प्रभाव। लेकिन दोस्तों, नैनो यूरिया के इस्तेमाल से पर्यावरण सुरक्षित रहने के साथ साथ ग्लोबल वार्मिंग में भी कमी देखी जा सकेगी। ये इसकी खास बात है, क्योंकि पृथ्वी पर जो टेम्परेचर है वो लगातार बढ़ रहा है। इसका खास बात रहेगा कि ये नाइट्रस ऑक्साइड के उत्सर्जन को कम करेगा, साथ ही मृदा, वायु, जल को भी दूषित नहीं करेगा। ऐसे में यह पारंपरिक जो यूरिया का बेहतरीन विकल्प है। मतलब हम जो यूरिया अभी तक यूज करते आ रहे हैं, जिसके बहुत सारे साइड इफेक्ट हैं, उनको यह रिड्यूस कर देगा या कम कर देगा। दोस्तों, नैनो यूरिया की एक और ख़ास बात है कि ये पत्तियों पर छिड़के जाने से पौधों द्वारा आसानी से अवशोषित हो जाता है, क्योंकि इसके एक कण का साइज जो होता है वो 30 नैनोमीटर के आसपास होता है। मतलब उसका जो पार्टिकल का जो साइज होता है वो 30 नैनोमीटर होता है। और इसकी ये भी खास बात है कि जहां पौधे को या जिस भाग को नाइट्रोजन का ज़रूरत होता है, ये कण वहां पहुंच जाता है और पौधे को संतुलित पोषक तत्व देता है। दोस्तों, अभी तक जो हम साधारण यूरिया यूज करते आ रहे हैं, इसके उपयोग से green house gas, nitrous oxide, ammonia, मृदा का अम्लीय होना व जल का खराब होना मुख्यतया होता है। इसके अलावा भी बहुत सारे रीजन्स हैं, लेकिन नैनो यूरिया से पौधों को संतुलित मात्रा में नाइट्रोजन देकर अधिक उत्पादन किया जा सकता है। साथ ही सामान्य यूरिया की आवश्यकता को लगभग ये 50% कर देगा, मतलब आधा कर देगा। दोस्तों, नैनो यूरिया तरल का परीक्षण भारत सरकार के जैव प्रौद्योगिकी विभाग के साथ साथ OECD द्वारा इंटरनेशनल जो दिशा निर्देश होते हैं उनके साथ साथ विश्व स्तर पर किया गया है। दोस्तों, ये मनुष्यों, पक्षियों, जानवरों और पर्यावरण के लिए पूरी तरह सुरक्षित है। इससे दुनिया में एक और कृषि क्रांति लाने की क्षमता है। दोस्तों, अभी तक जो हम ट्रेडिशनल या परंपरागत रूप से जिस यूरिया का यूज करते आ रहे हैं, जिससे हमें बहुत सारी प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रही हैं, बहुत सारे बैग्स हमें लाद के लाना पड़ता है, उसको घर तक लाना पड़ता है, घर से खेतों तक ले जाना पड़ता है, साथ में उसमें बहुत ज़्यादा वेट होता है, जिससे हमें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। तो ये जो नैनो तरल यूरिया है, ये आपको केवल एक बोतल में मिलेगा, जिसमें ये एक लीटर के अप्रॉक्स होगा या उसके आसपास होगा, जिसे आप इसे कहीं भी ले जा सकते हैं और उसका यूज कर सकते हैं। दोस्तों, आपको ये लेक्चर कैसा लगा ज़रूर बताइए। साथ में चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और कमेंट करें। Thanks for watching.